इस्राइल के खूनी हमले तेज होते जा रहे हैं और अब उसके टागेट पर गाजा का वो इलाका है जो हमास का सबसे खतरनाग गड़ माना जाता है लेकिन इस्राइल ने इस इलाके को भी रॉंदना शुरू कर दिया है हालात ऐसे हो चले हैं कि चार लाक की आबादी रातो रात गायक हो गई खान यूनिस पर खूनी हवाई हमले दे च्छे हफ़ते की जंग में गाजा पट्टी खून की पट्टी बन चुकी है इस्राइल की प्रचंड बंबारी और जमीनी हमले में उत्तरी गाजा की 90 फीजदी आबादी दक्रनी गाजा की तरब भाग चुकी है उत्तरी गाजा में डेड़ से 2 लाख लोग बची हैं जो भयाना खमलों की बीच अब दक्षनी गाजा की तरब भाग नहीं पा रही है इस्राइली सेना एक तरह से उत्तरी गाजा में जीत का ऐलान कर चुकी है और हमास के 10,000 से जादा लड़ाकों का सफाया इस्राइली सेना अब तक कर चुकी है लेकिन अब प्रधान मंत्री नेतन याहू के नित्रितों में बनी युद्ध सरकार के आदेश पर इस्राइली सेना दक्षनी गाजा में जबरदस्त मिसाईल और हवाई हमले कर रही है इस्राइली सेना का दावा है हमास के बहुत से लड़ाके और कमांडर फिलिस्तीनियों के साथ भाग कर दक्षनी गाजा में घुजगे खास तोर से दक्षनी गाजा में खान योनुष शहर में सबसे ज़्यादा हमास के लड़ाके और कमांडर मौजूद है यही वज़े है कि अब इस्रैली सेना जमीन से मिली खुफिया जानकारी के अधार पर दक्षुनी गाजा के खान यौनिस शहर पर हमला कर रही है मुर्दों के साथ भागे हमास लड़ाके इस्राइल ने घाजा के दक्षुनी भाग अस्थित खान योनिस पर ताबर तोर मिसाइल अटेक किया है इस हमले में 26 से जादा फिलस्तीनी मारे गए हैं जिसमें जादा तर बच्चे हैं इस्राइली सेना के दावों के मताबिक इस्राइली सेना ने हमले से पहले घाजा इस्थित खान योनिस को खाली करने की चेतावनी दी थी इस्राइली सेना ने कहा था कि अगर इस शहर को खाले नहीं किया गया तो अन्जाम बुरा होगा जिसके बाद से इस्रैली सेना ने फाइटर जेट और मिसाइलों से खान योनिस पर हमला कर दिया फिलिस्तीनियों का दावा है कि इस्रैल के इस हमले में एक ही परिवार के 11 लोगों के मौत हो गई है दावे के मताबिक खुद को बचाने के लिए पूरा परिवार दक्षन गाजा पहुचा था बताया जा रहा है कि मृत्कों में कई बच्चे और नौजात शामल है जबकि इस्रैल का दावा है कि खान योनिस में हुआ हमला खुफिया इनपूट के अधार पर किया गया सतीक हमला है जस्पे कई हमास लडा के मारे गये हैं हम आपको बता दें, दक्षनी गाजा के शहर खान योनिस के अबादी चार लग है और अब इस शहर पर इस्रैली सिनाने हमले शुरू कर दी है बमर्तफים שמתחת לשיפה, שומעים הערב היטב את רעם, שרשראות הטנקים, את הדחפורים שנוגחים בשטח הם שומעים מתחת לאדמה, שומעים ורועדים מפחד צהל החל להשתמש גם בשיטות חדשות בימים אלה לטיפול במי שנמצא במנהרות וגם לחיסול של מנהרות जईलेख विश्टपेर, बयामी मकरोवीम, कौल को खोतेनो, अफदेम, अलमेनातलिम तो पितरो खबर में च्छिप गए हमास के कमांडर दक्षन से उत्तरी गाजा की तरफ 9 से 10 लाक लोग भाग चुके है इस्रेली सेना का दावा है कि अब तक 70 के करीब हमास लड़ाके मारे जा चुके हैं दक्षनी गाजा में इस्रेली कोफिया अजिंसियों को खबर मिली है कि उत्तरी गाजा से हजारों हमास लड़ाके फिलिस्तीनियों के वेश में भाग गए हैं खबर तो यहां तक आ रही है कि अबुलेंस में रखे जनासों के बीच हमास लड़ाके उत्तरी गाजा से दक्षनी गाजा की दरब भागे हैं कुछ ऐसी भी खबरे हैं कि हमास के कुछ कमांडर और लड़ाकों ने कबरिस्तान में पनाह ले रखी है इस्रेली हमलों से वचनी के लिए हमास के लड़ाके कबरिस्तान में मुर्दों के साथ कबर में ले लेते हुए हैं इधर RIDF नने दावा किया है कि जब तक गाजापटी से पूरी तरह से हमास की लड़ाकों का सफाया नहीं हो जाता है तब तक हमास पर हमले होते रहेंगे दक्षणी घाज़ा में इस्रैल का आखिरी युद्ध मिडल इस्ट और पश्चिम मीडिया के तरब से जारी जो वीडियो सामने आ रहे हैं वो घाज़ा के लिए साक्षाद नरक साबित हो रहे हैं 12,000 से जादा लोग घाज़ा में मारे जा चुके हैं वेस्ट बैंक में हमास के कई कमांडर मारे जा चुके हैं 50 फीज़दी से जादा घाज़ा तबाह हो चुका है 35,000 से जादा इमारतें घाज़ा पट्टी में तबाह हो चुके हैं ओतरी घाजा से असी फिस्द्दी से जादा लोग डगशनी घाजा के तरब भाग रहें और अभी भी भागने का सलसला रुका रही है ओतरी घाजा के बाद डगशनी घाजा में अजरेली हमले पूरी तיारी के साथ शुरू हो है प्रभी जगशनी घाजा के बाद धरए लोगशनी घाजा केיל हमास के लडाकों के बीच इस्राइल के कोच ऐसे एजेंट है जो हमास के कमांडर और लडाकों के हर हमले और हरकत के खुफिया जानकारे इस्राइल के खुफिया एजेंसी और सेना को दे रहे हैं जैसे ही सुरंग में छिपे हमास के लड़ाके और कमांडरों की जानकारी का सिगनल हमास के बीट छिपे एजेंट इसरेली सेना को देते हैं। उसके बाद इसरेल तेजी से अपने हवाई और जमीनी कमांडरों को टारगेट की लोकेशन की जानकारी देता है। जिसके बाद एक सुरक्षित दूरी पर चले जाते हैं जबकि हमास के कमांडर और बाकी लड़ाके इसरेल के हवाई और जमीनी हमले में बोरी तरह से मारे जा रहे हैं एक अनुमान के मताबिक हमास के 5000 से जादा लड़ाकों को इसी तरह से खुफिया इंपोर के आधार पर इसरेली सेना ने मार गिराया है यहां तक कि 65 से जादा हमास कमांडर इसी तरीके से इसरेल ने मार डाले हैं